चलिए ट्रेंड आज मनाएंगे फटेवे दूद से बहुती टेस्टी सी यूनिक सी रेस्पी आसकल गर्मीत नहीं होगी दूद को गरम भी का तो फ्रीज में भी रखतो तो तब भी दूद फटी जाता खटा होई जाता है मेरे घर में होल मिलका अंसाइद इसकी डेट निकल चलिए खटा हो गया लेकिन अच्छी तरह से फटा नहीं था मैंने इसमें थोड़ी सी विनेगल डान ली आपनी भी डान सकते अब खटा दूद हो गया उससे पीएगा तो कोई नहीं और दूद को वेश्ट जाने नहीं देगे पनी बनाने में टाइंगे तो आज में बनने वाली रैस्पी बनाएंगे जो बहुती टेस्टी भी बनेगी आपको बहुत पसे आएं और यहां बहुत सारे प्याज मैंने दो कटवी प्याज लिए तो हलका सा सोटे करने ज्यादा लाल करने की जरूर्ट है नहीं फिर में लेनी है वेजी और पनी इन सारे इसमें है यहा प्यादा देर कुक करने की हमें इसे जोर थैरी सिर्फ इसे पार्च मिंटी हमें कुक करना है क्योंकि सारी सब जजन दिया पक जाने वाली है फट्टो यह दोज से हेल्टी सी रैस्पी बन कर रही हैं बद